Jharkhand के इन इलाकों में प्रशासन आजादी के 75 साल बाद पहुंचा। मामला बोकारो जिला के गोमिया प्रखंड अंतर्गत सियारी पंचायत का है। सियारी पंचायत के संताली बहुल गांव के ग्रामीण बदहाल हैं। यहां पक्की सड़क तक नहीं है, जिसके कारण बिरहोर डेरा की एक महिला को प्रसव पीड़ा के बाद परिजन और ग्रामीण खाट पर टांग कर गांव से 3 किलोमीटर दूर टूटी झरना ले गए। वहां से निजी वाहन से उसे रामगढ़ ले जाया जा रहा था ताकि उसे अस्पताल पहुंचाया जा सके।
ᱦᱮᱸ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱯᱮ ᱞᱟᱫᱮ ᱯᱮᱥᱮ ᱩᱱᱤ ᱦᱟᱸᱜ ᱟᱹᱪᱩᱨᱟᱭ ᱦᱟᱸᱜ ᱟᱹᱪᱩᱨᱟᱭ ᱟᱹᱪᱩᱨ।
इसी दौरान ललपनिया के तिलैया के समीप महिला ने वाहन में ही बच्चे को जन्म दे दिया, जिसके बाद ग्रामीण व परिजन जच्चा बच्चा को लेकर वापस लौटने लगे, लेकिन रास्ते में ही बच्चे की मौत हो गई। यह वाकया बीते गुरुवार दिन के करीब 3 बजे की है, जब बिरहोर डेरा गांव की रहने वाली तालू मांझी प्रसव पीड़ा से बेचैन हो उठी। जब पड़ोस के लोगों को पता चला तो 108 एम्बुलेंस को फोन किया, लेकिन रास्ता खराब होने के कारण एम्बुलेंस पहुंच नहीं पाई। इधर बच्चे की मौत के बाद महिला समेत सभी मायूस होकर गांव वापस आ गए। महिला के पति संजय किस्कू मुंबई में काम करते हैं। बिरहोर डेरा से गोमिया राजकीय अस्पताल लगभग 5 से 6 किलोमीटर दूर है। अस्पताल जाने के लिए रास्ता भी काफी खराब है। बीमार इंसान को उस रास्ते से होकर अस्पताल ले जाना काफी मुश्किलों से भरा होता है। इधर इस घटना के बाद प्रशासन की टीम गांव पहुंची। बताया जा रहा है कि आजादी के बाद प्रशासन यहां पहली बार पहुंचा है। घटना के बाद बोकारो डीसी के दिशा निर्देश में आरईओ की टीम गांव पहुंची और पथ निर्माण को लेकर असनापानी, बिरहोर डेरा, कासीटांड़ और टूटी झरना गांव से जुड़े पथ का सर्वे किया। अब देखना है कि इस पर काम कब तक शुरू होगा और ग्रामीणों को राहत कब तक मिलेगी। प्रभात खबर के लिए गोमिया से नागेश्वर की रिपोर्ट।
Prabhat Khabar.com, विश्वास वही, रफ्तार नहीं।